पेट्रोल तो लेकर आना ही पड़ेगा, तब ही जाकर के अपना बाइक हम स्टार्ट कर पाएंगे, देखते हैं, पेट्रोल तो मिल ही जाएगा, ज्यादा स्पीड भी में चला सकते हैं, इस गाउं के रोड पे क्या है न कि गाई, बक्री सब, पूरा रोड पे रहते हैं, और रोड का कंडिशन भी उसी तरह का है, भी अंगल के सा आ रहा है, दोस्तों जरूर बताईएगा, यहाँ पर भी रोड खोदा हुआ है, यह देख सकते हो, पाने भी जंग गिया, पाने भी जंग गिया है, रोड भी खोदा हुआ है, और इधर में गुप्चुप बेचाते हुए, देखिए, पापा की पर यहाँ लोग गुप्चुप भी खाने के लिए आ गये हैं, अभी जाकर के काला रोड पहुचे हैं, और देखो बाइकर लोग पूरा एकदम मस्ती मोज करते हुए, एकदम उड़ा रहा है बाइक को, और क्या ही बोले, पता है हम लोग तीन लोग बाइक में हैं सवार, एक बाबू है और एक मीमू है और हम है, तीनों लोग हम लोग है साथ में, बाबु को बोले कि नहीं जाए बाबु, रास्ता का कंडिशन खराब है, उपर से बारिस का मौसम है, कभी भी बारिस आ सकता है, क्या ही बोले, लेकिन बाबु तो सुनने वाल है नहीं हमारा बात, को नहीं, बाबु को लेकर चलते हैं और क्या, इसको बहुत घूमने का मन करत बात कुछ ऐसा है कि हम घर पर रहते नहीं है कभी कभी आते हैं घर पर तो बाब पूरा खुस हो जाता है कि हम भी भूमेंगे साथ हैं बोलके यह मिरर भी बाइक का जो है ना यह लूज-लूज है यह घूंते रहता है इधर उधर क्या कर सकते हैं काला रेड में पानी बह रहा है यह देख सकते अभी एक दन तुरंत बारिस आया है और छोटा है देखिए यहां का रेड देखिए कैसा है अब यहां पर कितना गड़ा है क्या है मुझे आइडिया नहीं है फिर भी घुसा दिया पाने में बाकी निकल भी गये हैं और अधर में है पेट्रेल पांक चलते हैं पहले पेट्रेल लेते हैं उसके बाद में फिर चलेंगे देखते हैं क्या सीन होता है कि सो रुपईया कर लेंगे ज्यादा नहीं इडिया